CEC Gurukul लाइव में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं संजय अग्रवाल। आज हम बात कर रहे हैं स्पोर्ट्स कमेंट्री के बारे में कि अगर आपको एक स्पोर्ट्स कमेंटेटर बनना है तो उसके लिए क्या-क्या ज़रूरियात हैं, क्या-क्या स्किल्स आप में होनी चाहिए। ये हमने पहले भाग में डिस्कस किया और अब एक कमेंटेटर को क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, dos and don'ts for the commentators जब आप कमेंट्री कर रहे हैं तब। It is the action in front that should be in the forefront of everything and rest should be in the background. जब आप कमेंट्री कर रहे हैं तो मैदान पर जो एक्शन हो रहा है वो आपकी कमेंट्री का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वहां तो लाइव एक्शन चल रहा है और आप इतिहास डिस्क्राइब कर रहे हैं, आप एक खिलाड़ी के बारे में ही बोले जा रहे हैं। नहीं, जो भी उस कमेंट्री को सुन रहा है, हम रेडियो कमेंट्री की बात करते हैं, वो जानना चाहता है कि मैदान पर क्या हो रहा है। तो मैदान पर क्या हो रहा है ये सबसे जरूरी है। Please stick to the time limit decided by the producer. Though a couple of minutes here or there shouldn't bother you, it's all part of the game, but be fair to your co-commentators. देखिए, एक कमेंट्री में बहुत सारे कमेंटेटर्स होते हैं, कभी दो होते हैं, कभी चार होते हैं। तो जो प्रोड्यूसर होते हैं वो हर कमेंटेटर को कुछ टाइम एलोकेट करते हैं। जैसे कभी वो कहते हैं कि हर कमेंटेटर दो ओवर की कमेंट्री करेगा या दस मिनट की कमेंट्री करेगा। तो अब आप अगर ज्यादा बोलेंगे और अगर आप दूसरे के टाइम में से लेंगे तो वो अनफेयर है। तो अगर आपको उन्होंने कहा है दो ओवर के बाद आपको चेंज करना है, तो आप उसके बाद अपनी कमेंट्री को उसी तरह से समेटिए कि दो ओवर के बाद खत्म हो जाए, या दस मिनट है तो आप ये ध्यान रखिए कि दस मिनट कब होने वाले हैं। अगर उससे आपको डिस्ट्रैक्शन होती है तो आप अपने प्रोड्यूसर को बोलिए कि दो मिनट रहते वो आपके कंधे पर टैप करते हैं, तो आपको पता है कि अब दो मिनट रहते हैं और मुझे दो मिनट के अंदर अंदर अपनी कमेंट्री को रैप अप इस तरह से करना है कि मैं नेक्स्ट कमेंटेटर को हैंड ओवर कर सकूं। इसके अलावा be courteous to your co commentator and try not to snub or contradict him or her on air. ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। अक्सर ये देखा जाता है कि कमेंटेटर्स अपनी अपना ज्ञान झाड़ने के चक्कर में एक दूसरे की बात को काटते हैं। जब आप ऐसा करते हैं तो आप बहुत अच्छे कमेंटेटर एक सुनने वाले के लिए नहीं। आप कितना भी ज्ञान झाड़ लें, लेकिन अगर आप अपने को कमेंटेटर को काटेंगे तो क्या होगा, फिर वो आपको काटेगा। तो इस तरह से आप दोनों ही अपने आप को ज्ञानी साबित करने के चक्कर में अज्ञानी साबित कर देंगे, क्योंकि आपके ज्ञान को दूसरा व्यक्ति गलत साबित कर रहा है और आप उसके ज्ञान को गलत साबित कर रहे हैं, तो इसका मतलब दोनों का ही ज्ञान गलत है, और दोनों का ही ज्ञान गलत है अगर, तो सुनने वाला क्या कहेगा, कैसे मूर्ख कमेंटेटर बैठे हुए हैं जिनको कुछ पता ही नहीं है, क्योंकि उसको <laughs> आपकी कमी पता चल जाएगी। तो इसलिए अपने कमेंटेटर के साथ, और ये एक प्रोफेशनल एथिक भी है कि आप अपने को कमेंटेटर को कभी भी कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करते हैं। Also, whenever your chunk of commentary is coming to an end, please make sure that you leave the seat as fast as you can so that the next commentator can settle down in time for his or her turn. Courtesy begets courtesy. देखिए, अगर चार कमेंटेटर हैं, एक टेस्ट मैच है, तो कमेंट्री हर पंद्रह मिनट बाद या आधे घंटे बाद कमेंटेटर्स का जो सर्कल है वो बदलता है, कमेंटेटर्स बदलते हैं। तो आपने अक्सर सुना होगा, और अब आगे का आंखों देखा हाल सुनाएंगे संजय अग्रवाल या कोई भी और। जब हम ये कहते हैं तो उसके बाद एज अ कमेंटेटर हमें वहां से उठना है ताकि वो दू, जो दूसरा कमेंटेटर है जिसका मैंने नाम लिया वो आकर बैठे। तो जब दो कमेंटेटर हैं तो दो में से एक पहले ही उठ जाता है ताकि वहां पर दूसरा आकर बैठ जाए। और जब मैं कहूं कि और अब आगे का आंखों देखा हाल आपको मिस्टर ए और मिस्टर बी सुनाएंगे, तो मिस्टर ए पहले ही आकर बैठ गए हैं और मिस्टर बी इंतजार करेंगे कि मैं ये कहने के बाद जल्दी से जल्दी उठूं ताकि वो बैठ सके। और आपकी ये फर्ज है कि आप जल्दी से जल्दी अपनी सीट छोड़ें, क्योंकि एक कमेंटेटर को बैठने के बाद भी कंसंट्रेशन आने के लिए कम से कम तीस सेकंड या एक मिनट लगता है। अगर आप बहुत देर करेंगे तो उधर दूसरा कमेंटेटर जो है वो रेस्टलेस हो जाएगा अकेले कमेंट्री करते करते, और ये जो कमेंटेटर पीछे खड़ा है ये भी रेस्टलेस हो जाएगा, क्योंकि ये जो टाइम आप ले रहे हैं ये आप उसके टाइम में से ले रहे हैं। तो जितनी जल्दी हो सके, अगर आपके कागज बहुत सारे हैं तो जब आपकी कमेंट्री खत्म होने वाली है उन कागजों को पहले ही समेटिए, अपनी चीजों को पहले ही समेटिए। कर्टियस बनिए, एरोगेंट मत बनिए। ये मत सोचिए कि मैं सीनियर कमेंटेटर हूं, अरे ये तो जूनियर कमेंटेटर है, इंतजार करने दो। जब आप उस कमेंट्री की सीट पर बैठे हैं तो ना तो कोई सीनियर है ना कोई जूनियर है, कमेंटेटर है, और एक कमेंटेटर को दूसरे कमेंटेटर के साथ कर्टियस होना चाहिए, पोलाइट होना चाहिए। और उसके बाद को कमेंटेटर जो है उसके साथ अच्छा कोऑर्डिनेशन होना चाहिए। आप जो बात कर रहे हैं वो को कमेंटेटर उस बात को आगे बढ़ाए, जो आपके को कमेंटेटर ने, जो आपके साथी कमेंटेटर ने कहा, आप उस बात को आगे बढ़ाएं। In case of any conflict with the co commentator it should not show in the commentary. अगर आप किसी बात से इत्तेफाक नहीं रखते हैं अपने साथी कमेंटेटर की, तो उस बात को जाने दीजिए। कोई जरूरी नहीं है कि आपको हर बात का फलसफा झाड़ना ही है या आपको हर बात की सफाई देनी ही है। कहा आपके को कमेंटेटर ने कहा कि सचिन तेंदुलकर बहुत अच्छे खिलाड़ी नहीं है, ये उनका अपना व्यू हो सकता है, और अगर वो ऐसा कह रहे हैं तो सुनने वाले समझ जाएंगे कि इन कमेंटेटर की समझ क्या है जो इतने महान खिलाड़ी के बारे में ऐसा बोल रहा है। क्योंकि आप सुनने वालों को ये बिल्कुल ना समझें कि वो नहीं जानते हैं। बहुत ही ज्ञानी ऑडियंस है आज की डेट में, क्योंकि उनके पास ज्ञान प्राप्त करने के बहुत से साधन हैं, सिर्फ आप ही नहीं है। तो आप अच्छी कमेंट्री कर रहे हैं या खराब कमेंट्री कर रहे हैं, ये सुनने वाला भी भांप जाता है। और वो जमाना चला गया जब रेडियो पर कमेंट्री होती थी तो सिर्फ रेडियो पर ही सुनते थे। आज की डेट में जिनको रेडियो कमेंट्री पसंद है वो टीवी पर एक्शन लगाकर रखते हैं और रेडियो की कमेंट्री सुनते हैं। तो अगर आप कवर की जगह पॉइंट बोल रहे हैं और मिड ऑफ की जगह आप कवर बोल रहे हैं तो सुनने वाले को पता है कि आपके फंडे बिल्कुल गड़बड़ हैं, आपको पता नहीं है कि फील्ड प्लेसमेंट क्या होती है। अगर आप फुल टॉस बॉल को यॉर्कर बोल रहे हैं तो उसको समझ में आ जाएगा कि इन भाई साहब को टेक्निकल कुछ पता नहीं है। तो इसलिए जो है आप ज्यादा ज्ञान भगाने के चक्कर में ना पड़े, कोई कॉन्फ्लिक्ट है तो शांत रहें और को कमेंटेटर, साथी कमेंटेटर जो है वो अपने आप ही कर लेगा। इसके अलावा ये एक जो बात है ये शायद आपको कोई बहुत कम बताएंगे कि जब आप कोई कमेंट्री करने जा रहे हैं, मान लीजिए आप दुबई से आईपीएल की कमेंट्री कर रहे हैं या अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ, अब आप दुबई जा रहे हैं तो हो सकता है कि आपको वहां पर वहां के शेख दिख जाएं जो दुबई के महत्वपूर्ण लोग हैं। कोशिश कीजिए उनकी फोटो आप देख कर जाएं, ताकि अगर आपकी गेस्ट पर नजर पड़े तो आप बता सके कि आज मैदान में ये भी मौजूद हैं। अब आप बंगाल में कमेंट्री करने गए, कोलकाता के ईडन गार्डन से कमेंट्री कर रहे हैं और आप वहां की मुख्यमंत्री को पहचानते ही नहीं हैं, और जब वो ग्राउंड में आई आपने देखा भी लेकिन आपको पता ही नहीं है। जब आप दर्शकों को, श्रोताओं को ये बताते हैं कि हाँ यहाँ पर ये डिग्नेटरी आए हुए हैं, उससे उस मैच का खूबसूरती, उसका महत्ता बढ़ जाती है और आपकी एज अ कमेंटेटर इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है, क्रेडिबिलिटी बढ़ जाती है। तो ये कोशिश कीजिए कि जो महत्वपूर्ण लोग एक्सपेक्टेड हैं उस मैच को देखने आने के लिए, उनकी फोटो आप देख कर जाएं। अगर आप नहीं पहचानते तो कम से कम आप पहचान लेंगे कि अच्छा ये आए हुए हैं। इसके बाद उन वीआईपीज के बारे में, उनके डेजिग्नेशंस के बारे में अपनी जानकारी बढ़ाएं। Keep yourself neutral and matter of fact, don't express your personal views और ओपिनियन। ये बहुत ही जरूरी है एक कमेंटेटर का न्यूट्रल होना। हम बेशक इंडियन ऑडियंस के लिए कमेंट्री कर रहे हैं, लेकिन ये ज़रूरी है कि जब हम कमेंट्री कर रहे हैं तो हमारी कमेंट्री में किसी भी तरह का ऐसा भाव ना आए कि हम विपक्षी टीम को नीचा दिखा रहे हैं। हम एक निष्पक्ष व्यक्ति हैं जो सिर्फ वहां पर हो रहे एक्शन को डिस्क्राइब करने के लिए उपलब्ध हैं, एक हम माध्यम हैं, है ना। तो अब आपको अपना अगर आप ओपिनियन देना शुरू कर देंगे तो आप कमेंटेटर नहीं हो जाएंगे, आप एक्सपर्ट हो जाएंगे। लेकिन आपका काम तो एक्सपर्ट बनना था नहीं, आपको तो एज कमेंटेटर बुलाया गया था। तो एज कमेंटेटर आपका जो काम है वही कीजिए, न्यूट्रल रहकर सिर्फ एक्शन बताइए।
कमेंट्री से पहले दो मिनट पहले बैठकर कोशिश कीजिए आंखें बंद करके आप थोड़ा सा आप मेडिटेट करें, आप अपने नर्व्स को थोड़ा सा सूद करें। किसी भी कमेंट्री से पहले जो भी अच्छा ब्रॉडकास्टर होगा, जो अपनी कमेंट्री के बारे में, उसकी क्वालिटी के बारे में थोड़ा सचेत है, तो वो चाहेगा कि मेरी कमेंट्री बहुत अच्छी हो, और इसलिए थोड़ी सी एक एंग्जाइटी होती है। उस एंग्जाइटी को शांत करने के लिए दो या तीन मिनट लीजिए अपने साथ, आंखों को बंद कीजिए, थोड़ा मेडिटेट कीजिए और सोचिए कि हाँ, मैं आज क्या करना चाहता हूं। आज मैं ऐसी कमेंट्री करना चाहता हूं कि सुनने वाले खुश हो जाएं। मैच का कोई भी रिजल्ट हो, लेकिन वो कमेंट्री को इतना एंजॉय करें कि वो ये कहें कि वाह, मजा आ गया कमेंट्री सुनकर। Please accept the fact that not everyone thinks alike and everyone is entitled to his own judgment, views and understanding of the situation या गेम। सो, आपके जो साथी कमेंटेटर हैं वो एक कमेंट्री कर रहे हैं और आपको लगता है कि वो एक्शन को ठीक से डिस्क्राइब नहीं कर रहे हैं, या वो जैसा बोलना चाहिए वैसा नहीं बोल रहे हैं, या आपके पास जो एक्सपर्ट को लाया गया उन्होंने वो बात नहीं बोली। आपकी खेल की समझ अपनी है, उनकी खेल की समझ अपनी है, हर किसी का ख्याल अपना अपना, पसंद अपनी अपनी। तो आप दूसरों के लिए जिम्मेदार नहीं हैं, ये याद रखिए। आप सिर्फ अपनी परफॉर्मेंस के लिए, अपने ओपिनियन, अपनी जजमेंट के लिए ही जिम्मेदार हैं। दूसरे क्या कर रहे हैं उसमें अपना ध्यान ना लगाइए, उससे आप डिस्ट्रैक्ट होंगे, आपकी कमेंट्री अफेक्ट होगी और कमेंट्री का स्तर कहीं ना कहीं नीचे जाएगा। सिर्फ फोकस कीजिए अपनी कमेंट्री पर कि जो काम मैं कर रहा हूं उस काम को मुझे बहुत अच्छे से करना है और मुझे उस काम में महारत हासिल करनी है और अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस देनी है। दूसरा, आपका साथी कमेंटेटर क्या कर रहा है या प्रोड्यूसर क्या कर रहा है, हो सकता है आप उनकी किसी बात से नहीं सहमत हैं। कमेंट्री के दौरान किसी भी तरह का कॉन्फ्लिक्ट अपने दिमाग में मत आने दीजिए। Please be sure about the pronunciation of the names and discuss it with your co-commentators to ensure that all of you pronounce it correctly and similarly. In case of any confusion, please don't hesitate to ask for help. कभी-कभी खिलाड़ियों के नाम जो हैं वो इस तरह से होते हैं कि जैसे लिखे गए हैं, खासतौर से जो विदेशी खिलाड़ी हैं तो उनके जो नाम हैं वो इस तरह से होते हैं कि आपको उनके उच्चारण के बारे में बहुत ज़्यादा समझ नहीं होती। आपने हिंदी का अखबार पढ़ा, जैसा वहां लिखा था आपने सोचा वही सही है, लेकिन सही उच्चारण क्या है अपने कमेंटेटर से, अपने साथी कमेंटेटर से, आपके साथ जो अंग्रेजी के कमेंटेटर होंगे या हिंदी के कमेंटेटर होंगे, उनके साथ डिस्कस कीजिए, उनसे खुलकर पूछिए कि आप ये किस तरह से बोलने वाले हैं या ये इसका उच्चारण सही क्या है।
देखिए, आजकल मैं आपको एक छोटी सी टिप देता हूं कि जितने भी ब्रॉडकास्टर्स हैं वो कमेंट्री को बहुत सारी भाषाओं में ब्रॉडकास्ट करते हैं। माफ कीजिएगा, हिंदी में, अंग्रेजी में, बांग्ला में। तो आप वो चैनल देखिए, वहां पर जो खिलाड़ियों के नाम हैं वो उसी भाषा में दिए जाते हैं। हिंदी में अगर आप कमेंट्री कर रहे हैं तो आप हिंदी का चैनल देखिए, आप हिंदी के मैचेस की मैचेस की हिंदी में हाइलाइट्स देखिए और उच्चारण वहां से लीजिए, क्योंकि जो हिंदी में नाम लिखा हुआ है, क्योंकि वो ऑफिशियल ब्रॉडकास्टर हैं, तो वो ये इंश्योर करते हैं कि जो नाम लिखा जा रहा है वो बिल्कुल सही हो, उसमें किसी तरह की गलती ना हो। तो अगर आपको किसी नाम में कंफ्यूजन है तो ये एक टिप हम आपको दे रहे हैं कि आप इस तरह से उन नामों का सही उच्चारण जान सकते हैं। Please avoid taking strong positions on matters related to team selection. A light reference here or there may not hurt, but let's stick to describing the action on field. अब खिलाड़ियों का चयन सही था नहीं था, ये आपका काम नहीं है। आप उसके बारे में बहुत ज़्यादा क्रिटिकल ना हो जाएं। आप बिल्कुल यही ना बोलने लगें कि जो चयन करता है वो तो बेवकूफ़ हैं और वो जानते थे कि यहाँ पर मैच की ऐसी स्थिति है, पिच की ऐसी स्थिति है, उसके बावजूद टीम मैनेजमेंट ने गलत टीम सेलेक्ट कर ली। आप इस तरह से comment as a comment commentator जो है, ये ना सोचें कि वो कमेंट कर सकता है। कमेंटेटर जो है वो बेसिकली डिस्क्राइब करने के लिए है, एक्शन ऑन the field को डिस्क्राइब करने के लिए है, कमेंट करने के लिए नहीं है। किसी भी तरह से अपनी विचार या अपनी विचारधारा को वहां पर सही साबित करने के लिए आप कमेंटेटर नहीं बने हैं। आप कमेंटेटर बने हैं सिर्फ जो एक्शन हो रहा है उसको डिस्क्राइब करने के लिए। तो टीम सिलेक्शन के बारे में बहुत ज़्यादा क्रिटिकल ना हो, बहुत ज़्यादा चयनकर्ताओं की बुराई ना करें, उनका क्रिटिसिज्म ना करें। हाँ, कभी-कभी आप ये कह सकते हैं कि बेहतर होता अगर टीम सिलेक्शन में थोड़ी और सावधानी बरती जाती और अगर आज इस खिलाड़ी को खिलाते तो शायद भारत की टीम बेहतर प्रदर्शन करती। ये इस तरह की जो स्टेटमेंट है ये किसी भी तरह से गलत नहीं है। लेकिन अगर आप चयनकर्ताओं के बारे में कुछ ऐसी व्यंग्यात्मक टिप्पणी करते हैं या आप बहुत ज़्यादा उनकी बुराई करते हैं, वो एज अ कमेंटेटर आपका काम नहीं है। तो ये हुआ। उसके बाद please try and thank scorer and statistician too by name during the commentary, for they are as much an integral part of the commentary as you. जब आप रेडियो के लिए कमेंट्री कर रहे हैं तो आपके पास एक स्कोरर और स्टैटिस्टिशियन होते हैं क्रिकेट में। तो स्कोरर जब स्कोरिंग कर रहे हैं तभी तो आप अपने श्रोताओं को बता रहे हैं, स्टैटिस्टिशियन आपको आंकड़े दे रहे हैं कि किसी खिलाड़ी ने कितने रन बनाए थे इस मैच से पहले, या ऐसी स्थिति कब हुई थी, किस खिलाड़ी ने सबसे ज्यादा, तो स्टैटिस्टिक्स। तो ये दोनों बहुत ही महत्वपूर्ण लोग हैं आपकी कमेंट्री के, और बेशक ये बैकग्राउंड में हैं, लेकिन प्रोफेशनल एथिक्स ये कहते हैं कि आप अपनी कमेंट्री में उनका भी नाम का जिक्र करें, उन्हें धन्यवाद करें, ताकि श्रोताओं को पता चल सके कि ये जो कमेंट्री है ये सिर्फ एक कमेंटेटर का एफर्ट नहीं है, ये एक टीम एफर्ट है और उस टीम में स्कोरर और स्टैटिस्टिशियन भी हैं और उनको आप धन्यवाद करते रहें। और जब भी आप अपना, आपका सेशन खत्म होता है as commentator, so before handing over the microphone to the next team, kindly announce their names. जब आपका सेशन खत्म हुआ तो अब आप नेक्स्ट टीम को बुला रहे हैं तो आप जरूर कहें कि और अब आगे के आंखों देखा हाल आपको सुनाएंगे mister A and mister B, आइए mister A and mister B. उससे क्या होता है, जब हम कमेंट्री करते हैं तो हम अपना नाम नहीं लेते हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि कमेंटेटर्स भी एक दूसरे का नाम लेने का भूल जाते हैं और कमेंट्री इतनी बढ़िया चल रही है कि उनको ध्यान ही नहीं रहता एक दूसरे का नाम लेना, लेकिन श्रोता जानना चाहते हैं कि कौन-कौन कमेंट्री कर रहा है। प्रोफेशनल एथिक्स की बात है ये भी एक कि आप अपने जो अब जब कोई गेस्ट आता है किसी भी टीवी शो में या रेडियो शो में तो हम उनका नाम लेते हैं। इसी तरह से आप जब नेक्स्ट कमेंटेटर को बुला रहे हैं माइक्रोफोन पर तो उनका नाम जरूर बताएं। To err is human. If you have wrongfully announced something, please apologize for the mistake and correct yourself. This will only add to your credibility. देखिए, आपसे गलती हो सकती है, आप एक्शन देख रहे हैं, आपने एक बात बोल दी, आपने बिल्कुल उसी रवानी में बोल दिया कि ये गेंद जो है थर्ड मैन की तरफ चली गई, लेकिन आपने बाद में रियलाइज किया कि नहीं, ये गेंद जो है ये पॉइंट की दिशा में गई थी। अब ये आपको देखना है कि कैसे आप कम से कम नुकसान के साथ अपनी क्रेडिबिलिटी के इसको ठीक करते हैं, या आप इसको ठीक करना भी चाहते हैं, नहीं कर चाहते हैं। ज़्यादातर कमेंटेटर्स अपनी गलती ठीक नहीं करते हैं। उन्हें लगता है कि अगर हम अपनी गलती ठीक करेंगे तो सुनने वाला ये सोचेगा कि हमें पता नहीं है या हम श्योर नहीं हैं। लेकिन मुझे पर्सनली लगता है कि अगर आपने कोई गलती की है, कोई बहुत बड़ी मिस्टेक है जो कि मैच में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखती है, तो आपको उसको ठीक करना चाहिए। मान लीजिए आपने स्कोर गलत बोल दिया, तो अगर आप कहते हैं नहीं माफ़ कीजिएगा 133 नहीं 135 हुए, इसमें कोई बुराई नहीं है। सुनने वाले की आप पर विश्वास बढ़ेगा कि देखिए ये मुझे सही जानकारी दे रहे हैं, ऐसा नहीं है कि जो भी जानकारी इनके हाथ में आई इन्होंने दे दी। तो अपनी गलती को स्वीकार करना जिंदगी में वैसे भी कभी गलत नहीं है। It is difficult to be neutral in times of despair and happiness for India, but try to be neutral during the commentary. जैसा मैंने पहले कहा कि अब आप India के लिए कमेंट्री कर रहे हैं, India की टीम के लिए कमेंट्री कर रहे हैं, तो जब India के ऊपर गोल होता है या India का खिलाड़ी आउट होता है तो आवाज़ में दुख आना जाहिर सी बात है और आना भी चाहिए। या जब भारतीय खिलाड़ी गोल करेंगे या चौका या छक्का लगाएंगे तो खुशी आनी भी चाहिए, लेकिन उसमें भी जितना आप न्यूट्रल हो सकें, आप खुशी जाहिर करें। आपकी आवाज में थोड़ा दुख हो, क्योंकि आप श्रोताओं को जिनको एड्रेस कर रहे हैं, जो आपकी ऑडियंस है, टारगेट ऑडियंस है, वो इंडियंस हैं, लेकिन बहुत ज्यादा आप बायस्ड ना हो जाएं, ये आप ध्यान रखें। Imagination is your biggest virtue. Use it creatively to sketch the action on field through your words, expression, modulation and understanding of the game. एक कमेंटेटर का सबसे बड़ा हथियार जो है वो है उसकी इमेजिनेशन। वो किस तरह से अपनी इमेजिनेशन को इस्तेमाल करता है। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूं। एक बल्लेबाज जो है बहुत अच्छा खेल रहा है और उसके बाद वो बीट हो गया। अब आपने कहा और ये गेंद, इस गेंद को एक कदम आगे बढ़ाकर खेलना चाहते थे लेकिन मिस कर गए। अब ये जो है ये फैक्ट है कि वो मिस कर गए, वो उस गेंद को खेलने से चूक गए। यहां तक आपने बताया, बिल्कुल ठीक है। अब इसके आगे का खेल जो है वो आप इमेजिनेशन से एक और सीन क्रिएट कर सकते हैं। अब आप इसमें कह सकते हैं और ये गेंद खेलने से चूक गए, जरूर सोच रहे होंगे मन ही मन कि भाग्यशाली रहा, अगर गेंद ने बल्ले का किनारा ले लिया होता तो आज मुझे अभी पेवेलियन की ओर जाना पड़ता। अब ये आपने जो है इमेजिनेशन का इस्तेमाल किया। और देखिए ये सही भी है, जब भी कोई बल्लेबाज जो है वो चूकता है तो कहीं ना कहीं डर तो लगता है कि अरे पारी खत्म हो जाएगी, वापस जाना पड़ेगा। तो आप अपनी इमेजिनेशन से अपनी कमेंट्री को बहुत सुंदर बना सकते हैं, लेकिन वो इमेजिनेशन बहुत वाइल्ड नहीं हो जानी चाहिए कि आप ऐसी बातें बोलने लगें कि सुनने वाला कहे कि भाई ये कहाँ मंगल ग्रह पर पहुंच गए, धरती पर मैच हो रहा है। उसी एक्शन का हिस्सा लगना चाहिए। आपकी जो इमेजिनेशन है वो, जब कोई खिलाड़ी गेंद खेलने से चूक जाता है तो साथ जब उसके तो जो हलक में आई जाता है दिल, लेकिन जो फील्ड करने वाली टीम है उनके भी मुंह से आह निकलती है जोर से। तो आप उस आह के बारे में ही एक सेंटेंस बोल सकते हैं और ये उनके मुंह से आह निकली, सोच रहे होंगे कि अगर जरा सा बल्ले से लग जाती तो आज ये विकेट मुझे मिल जाती। आप गेंदबाज की तरफ से भी बोल सकते हैं। तो ये आपकी इमेजिनेशन है जिससे कि आपने उस सीन को पूरा कर दिया। वो सीन अधूरा था अभी तक क्योंकि उसमें आपने वो मानवीय पक्ष नहीं लाए थे। अगर किसी भी खेल को आप बहुत ही ज्यादा टेक्निकल तरीके से सिर्फ डिस्क्राइब करते रहेंगे, उसमें कोई ह्यूमन इमोशन नहीं है, तो फिर वो कमेंट्री का कोई मजा नहीं है, क्योंकि आप ह्यूमंस के लिए कमेंट्री कर रहे हैं और बिना ह्यूमन इमोशंस के किसी भी एक्शन को डिस्क्राइब करने का कोई मकसद नहीं है, कोई मतलब नहीं है। तो उस इमोशन को लाइए। उस इमोशन को लाने के लिए आपको अपनी इमेजिनेशन का थोड़ा सा इस्तेमाल करना पड़ेगा।
Please don't give any hint to suggest as if you are doing the commentary from the ground. At the same time there is no need to announce or suggest that we are doing it from the studios. Ashwatthama हतो। आपको ये कहानी महाभारत से पता होगी कि किस तरह से जो है द्रोणाचार्य के जो पुत्र थे अश्वत्थामा, उसके बारे में बताया गया और फिर अश्वत्थामा हतो, और अश्वत्थामा नाम का एक हाथी भी था जो मर गया था, और ये सुनकर कि अश्वत्थामा हतो, द्रोणाचार्य जी ने अपने हथियार रख दिए और उन्होंने आगे युद्ध नहीं किया। तो ये एक एम्बिग्यूटी है। आप अगर ऑफ the tube commentary कर रहे हैं स्टूडियो से, आपको कोई जरूरत नहीं है बताने की कि आप ऑफ the tube कर रहे हैं, but at the same time आपको ये भी कहने की जरूरत नहीं है कि आप ग्राउंड से कर रहे हैं। आप कह सकते हैं कि हम इस समय हाजिर हैं सीधा प्रसारण लेकर आपके लिए फला फला मैच का। इसमें आपने ना तो ये कहा कि आप ग्राउंड पर हैं, ना आपने ये कहा कि आप स्टूडियो पर हैं, आपने ये कहा कि हम आपके लिए सीधा प्रसारण ला रहे हैं। तो सीधा प्रसारण ही तो जनता चाहती है, ऑडियंस चाहती है, उनको क्या मतलब है एज लॉन्ग एज आपकी कमेंट्री में ये नहीं झलकता है। कोई नुकसान नहीं है ये सब बताने का, लेकिन कभी-कभी कुछ चैनल्स जो हैं, कुछ प्रोड्यूसर्स, वो कहते हैं कि नहीं बताने की जरूरत नहीं है। तो अगर वो कहते हैं कि बताने की जरूरत नहीं है तो आप इस एम्बिग्यूटी का फायदा उठा सकते हैं कि आप ये ना बोलें कि आप स्टूडियो से कर रहे हैं या कहां से कर रहे हैं। Do not leave the premises without permission of the producer in charge. If you really need to leave, please do so only after obtaining consent of the man in command. देखिए, जब आप किसी भी प्रसारण के लिए जाते हैं तो आपका बॉस है वहां, जो प्रोड्यूसर है वो, अगर आपको कोई इमरजेंसी आ गई है और आपको बीच में से जाना पड़ता है तो आप अपने प्रोड्यूसर को बताएं, उनकी सहमति लें, उनकी परमिशन लें और उसके बाद जाएं। ऐसा नहीं है कि आपको फोन आया कि कुछ घर में इमरजेंसी हो गई और आप अपना निकल पड़े और प्रोड्यूसर आपको ढूंढ रहे हैं कि अरे भाई अब ये नेक्स्ट सेशन में इन्होंने आना था, कहाँ गए। ऐसा ना करें, क्योंकि उसके बाद आपको दोबारा मौका नहीं दिया जाएगा, because ये हाईली अनप्रोफेशनल एटीट्यूड और बिहेवियर है। अपने प्रोड्यूसर को, जो कि आपका सबसे बड़ा दोस्त है आपकी कमेंट्री में, उसको अपने हर निर्णय में, अपनी हर बात में शामिल रखें। उसके अलावा make sure to reach the venue of the commentary in time, that is at least an hour before the schedule start of the commentary. Commentary से बहुत पहले पहुंचे, एक घंटा कम से कम पहले पहुंचे। आप वहां पहुंचेंगे, ऑर्गेनाइजर्स से मिलने की कोशिश करेंगे, ऑफिशियल मटेरियल लेने की कोशिश करेंगे, जो एटमॉस्फेयर है उसको सोक इन करने की कोशिश करेंगे। ये एक कमेंटेटर के लिए बहुत जरूरी है। जो एम्बियंस है, जो माहौल है, उस माहौल में अपने आप को रमाना।
एक क्रिकेट की कमेंट्री आप कर रहे हैं, पैंतीस हजार लोग वहाँ पर इस समय अपने उत्साह में उनने पूरा आसमान अपने सर पर उठाया हुआ है, और अगर आप उनके भाव के साथ अपने भाव नहीं मिला पाते हैं तो आप एज ए कमेंटेटर फेल हो जाएंगे, क्योंकि वो जो उत्साह है, वो जो एक्साइटमेंट है, वो आपकी कमेंट्री में आनी चाहिए। और उसके लिए ज़रूरी है कि आप पहले ही जाएं, आप ध्यान से देखें कहाँ पे कौन सा स्टैंड है, कहाँ कहाँ एंड्स हैं, कितने लोग बैठे हुए हैं, कितनी इसकी कैपेसिटी है, किस तरह के लोग हैं। ये सब चीज़ें आपकी कमेंट्री को खूबसूरती देती हैं। अगर आप नहीं भी बताएंगे तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन एक बहुत ही अच्छे कमेंटेटर में और एक एवरेज कमेंटेटर में यही फर्क है कि जो एक महान कमेंटेटर या एक्सीलेंट कमेंटेटर है उसकी कमेंट्री में सब पक्ष हैं, मानवीय पक्ष है, तकनीकी पक्ष है, माहौल है, जानकारी है, आंकड़े हैं, सटीकता है, एक्सप्रेशन है, मॉड्यूलेशन है, सब कुछ है। तो इसीलिए ये जरूरी है कि आप जो हैं पहले पहुंचें, उस माहौल को अपने अंदर आत्मसात करें। इसके अलावा आप जो हैंडी टेलीफोन नंबर्स हैं, ऑफिशियल्स एसोसिएटेड विद कमेंट्री, उनके अपने पास रखें। मान लीजिए आप देर हो गई, आप आ रहे हैं गाड़ी से, गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, तो अपने पास फ़ोन नंबर्स रखें। आजकल सबके पास मोबाइल्स हैं, लेकिन मेरा कहना यह है कि जब आप ऐसी स्थिति में हो तो कुछ नंबर आप लिखकर अपनी जेब में रखें। मान लीजिए खुदा ना खास्ता एक्सीडेंट हो गया, उस एक्सीडेंट में आपका मोबाइल जो है वो भी डैमेज हो गया, तो आप कैसे किसी को बताएंगे कि आप नहीं पहुंच पा रहे हैं। ये बहुत छोटी छोटी टिप्स हैं जो आपको एक अच्छा प्रोफेशनल बनाती हैं, क्योंकि आजकल मोबाइल में नंबर्स रहते हैं, नंबर याद नहीं होते हैं, तो आप दो चार नंबर, जो घर के नंबर है वो तो हमेशा याद होते हैं, लेकिन जो आपका प्रोड्यूसर का नंबर है या तो याद कर लीजिए उसे या उसे लिख कर रख लीजिए, ताकि आप जो है फोन कर सकें। और ये याद रखिए that a commentator is just as good as the team he is working with. आपकी जो टीम है वो आपका सबसे बड़ा संबल है, वो आपका सबसे बड़ा सपोर्ट सिस्टम है। तो अपनी टीम के साथ बहुत अच्छा व्यवहार कीजिए, बहुत अच्छे संबंध बनाकर रखिए, क्योंकि आपकी कमेंट्री को वही ऊपर लेके जाएंगे। Please try to make the whole atmosphere lively and cordial. This will keep you focused and energetic for the long hours of commentary for events like test matches. जैसा मैंने पहले कहा कि अपनी कमेंट्री पर ध्यान दीजिए और एटमॉस्फेयर को हल्का बनाकर रखिए। किसी चीज़ का बहुत जल्दी बुरा मत मानिए, अगर किसी ने कुछ कह भी दिया तो मुंह मत सुझा लीजिए, मुंह मत फुला लीजिए, शिकायत मत करने लगिए।
कमेंट्री पर ध्यान दीजिए, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा शिकायती मोड में आ जाएंगे, बहुत ज़्यादा नाराज़ होने वाले मोड में आ जाएंगे, तो फिर आप अपनी कमेंट्री पर ध्यान नहीं दे पाएंगे, आप अपनी एनर्जी को लूज कर रहे हैं। और इतने घंटों की कमेंट्री करनी है। मैंने एक बार चेन्नई से कमेंट्री की एक डेविस कप मैच की, सुबह 10 बजे से लेकर और रात को 9 बजे तक मैच चले। दो सिंगल मैचेस थे, दोनों सिंगल मैचेस फिफ्थ सेट तक गए, फिफ्थ सेट में टाई ब्रेकर तक गए। 10 बजे से लेके 9 बजे तक मैं कमेंट्री की, सिर्फ दो कमेंटेटर। सोच लीजिए 11 घंटे की कमेंट्री अगर आपको करनी है तो आपको किस तरह का स्टेमिना चाहिए। उसके लिए ये ज़रूरी है कि आप माहौल को बहुत हल्का बनाकर रखें। तो अब एक कमेंटेटर के लिए क्या ज़रूरी है हमने आपको बताया। आपकी रिसर्च, आपका उच्चारण, आपकी भाषा, आपका एक्सप्रेशन, ये सब कुछ ज़रूरी है और सबसे ज़रूरी है अभ्यास। तो हमने आपको बता दिया, अब आप अपने अंदर ये स्किल्स को डेवलप कीजिए and happy commentating. Sanjay Aggarwal को आज्ञा दीजिए। अगले लेक्चर में एक नई विधा के साथ CEC Gurukul लाइव में आपसे फिर भेंट होगी। नमस्कार।